तो 2013 के दौरान एक एनिमे रिलीज हुआ था जिसका नाम था the devil is a part timer, यानी कि hataraku maou-sama. तो सेवेंथ अगस्त यानी कि परसों को the devil is a part timer का लाइट नोवेल का वॉल्यूम 21 यानी कि लास्ट वॉल्यूम निकला है। तो लास्ट वॉल्यूम में क्या हुआ है ये जानने के लिए मैं भी बहुत दिनों से research कर रहा था। तो उसी वक्त मुझे रेडिट से जानने को मिला है कि the devil is a part timer का एंडिंग एकदम बेकार हुआ है। रेफरेंस के तौर में मैं 2020 में ख़त्म हुए हर एक रोम कॉम, मांगा और नोवेल के बारे में बात करना चाहूँगा। जैसा कि आपको पता है द क्विंटेसेंशियल क्विंटुप्लेट्स का एंडिंग बहुत ही कंट्रोवर्शियल था। योत्सुबा आखिर में जीत गई, जो कि होना बहुत ही आ, क्या बताऊँ, मतलब सही नहीं था। और उसके बाद अगर बात करें बोकुताची वा बेंक्यो गा देकिनाई मांगा की, तो उसका तो एक अलग ही किस्सा है। मतलब फैनों का दिल रखने के लिए मांगाका ने रूट सिस्टम कर दिया, मतलब पूरा अमागामी एसएस के तरह। वेल, अमागामी एसएस शुरू से ही ऐसा था, लेकिन उसके बाद आया ब्रेन कैंसर, जो कि था डोमेस्टिक ना कानोजो, जिसका फिनाले देख के तो मैं मतलब डोमेस्टिक नो कानोजो का एंडिंग कुछ ऐसा था। <laughs> मतलब ये देख के मुझे अभी भी उल्टी आती है। लेकिन सबसे अजीब और बेकार एंडिंग हमें देखने को मिला the devil is a part timer में। शुरुआत से ही मैं devil is a part timer anime का बहुत ही बड़ा फ़ैन था, मतलब मैं उस सीरीज़ का मांगा भी फॉलो करता था और आगे क्या होने वाला है ये सब जानने के लिए मैं रेडिट को भी फॉलो करता था। नोवेल को मैं ज़्यादा फॉलो नहीं करता था, लेकिन जब मुझे वॉल्यूम 21 की एंडिंग के बारे में पता चला तब मैं बहुत उत्सुक हो गया कि आखिर में क्या हुआ। तो उसके बाद मैंने बहुत फोरम्स में छान मारा और मुझे आखिरकार पता चल गया कि एंडिंग कैसा है। तो मुझे रेडिट से एक समरी जैसे पता चला कि एमी पहले माओ को एक इंसान बना देती है, तो उसके बाद माओ दिल से डेमन किंग रहता है, लेकिन फिजिकली वो एक इंसान बन जाता है। लेकिन ऐसा हुआ कैसे ये मुझे नहीं पता, क्योंकि वहाँ पर एक साइनॉप्सिस के जैसे लिखा हुआ था, इसलिए मैं कह नहीं सकता। तो इंसान बनने के बाद माओ जाके चीहो से कन्फेस करती है और वो दोनों एक कपल बन जाते हैं। तो माओ का कहना ये है कि पहले माओ एक डीमन था और चीहो एक इंसान था, इसलिए वो एक साथ नहीं रह सकते थे। लेकिन अब जब दोनों ही इंसान हैं तो वो एक साथ रह सकते हैं। मतलब ये कैसा एक्सक्यूज़ हुआ भाई, मतलब नोवेलिस्ट के दिमाग में कुछ आ नहीं रहा था इसलिए एक लेम एक्सक्यूज़ दे दिया। मैं शुरुआत से ही the devil is a part timer देख रहा हूँ, वो एनिमे काफ़ी मस्त है, मांगा भी काफ़ी ज़बरदस्त है। लेकिन अब जब मैं नोवेल का एंडिंग यानी कि ये जो माओ का रीजनिंग कि वो दोनों एक साथ क्यों रहना चाहते हैं, ये जो मैं सुन रहा हूँ, ये सुनने के बाद मुझे लग रहा है ये एक थर्ड क्लास रीजनिंग है। मतलब क्या भाई। तो चलिए अब आते हैं असली पॉइंट में, ये बेकार क्यों है ये जानने के लिए। तो माओ ने चीहो के पास जाके कन्फेस करने के बाद उसने एमी के पास भी आकर कन्फेस किया।
मतलब व्हाट द फक. वेल आखिर में जाके एक हारेम एंडिंग हो गया, मतलब जो कि एकदम ऑब्वियस नहीं था। और सबसे अजीब बात यह है कि एमी ने यह मान लिया। मतलब आपको तो पता ही है कि एमी एक हीरो है और वो कितना प्राइड के साथ जीती है। तो यह जो एमी का कैरेक्टर हमें देखने को मिला वो बहुत ही अजीब था, मतलब क्या कहूँ। अगर आपने रिलीज दैट विच मैन हुआ पढ़ा है तो आपको पता ही होगा कि उसका एंडिंग भी कुछ ऐसा ही था। तो अब मुझे लग रहा है कि इस नोवेलिस्ट ने बस उसका एंडिंग कॉपी पेस्ट कर दिया है। तो 2020 में मांगा का और नोवेलिस्ट का जो हालत है, इससे मुझे अब डर लगने लगा है कि रेंट अ गर्लफ्रेंड के साथ भी ऐसा ना कुछ हो जाए। अगर आपने रेंट अ गर्लफ्रेंड का मांगा पढ़ा है तो आपको पता ही होगा कि उसका स्टोरी लाइन भी बहुत स्मूथ है, मतलब इधर उधर कुछ भी नहीं है। लेकिन 2020 की हालत देखने के बाद तो मुझे डर लगने लगा है कि उसका भी एंडिंग तो the devil is a part timer की एंडिंग देखकर सबसे ज़्यादा डिससेटिस्फाइड हुए थे जापानीज लोग, मतलब उन्होंने तो नोवेलिस्ट को डेथ थ्रेट तक भेज दिया था। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ ट्वीट्स दिखा रहा हूँ जापानीज लोगों से। देखो, मतलब इस बंदे ने डायरेक्टली ऑथर को क्या ना क्या कह दिया है। मतलब इसने कहा है कि तुझे बाहर निकलने में डर नहीं लगता, तुझे क्या डर नहीं लगता कि हम तुझे मार देंगे। कुछ कुछ बंदे ने तो ये भी कह दिया है कि तुझे कोरोना होना चाहिए। और कुछ कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि ये सीरीज़ बहुत अच्छा था लेकिन तुमने इसे बिगाड़ दिया। और मैक्सिमम ट्वीट ही था डेथ थ्रेट। तो 2020 में हमें बहुत कुछ देखने को मिल रहा है, मतलब मांगा, एनिमे, नोवेल का इतना सुंदर सुंदर एंडिंग और साथ ही साथ इंडिया में एनिमे साइट्स बैन, और भी बहुत कुछ देखना फ्यूचर में अभी भी बाकी है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक नए वीडियो के साथ।